नमस्कार मैं सुहानी स्वागत है ग्लोब निउस जारखन में आईए नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचारों पर टेतला के दा इंपिरियर रिसॉर्ट में जारखन मुक्ति मोर्चा के पंचायत कमीटियों की एक महत्तपुन बैठक सजीव सर्दार की अधिक्षता में आयोजित की गई बैठक में 34 पंचायत के पंचायत कमीटी के प्रमुख पदाधिकारी उपस्तित रहें बैटाग में पोटका विधायक संजीव सर्दार ने कहा कि अब जार्खन में कोरोना का दूसरा स्टेट चल रहा है कोरोना से जनता कैसे बचे और जागरू कैसे किया जाए इस पर विचार मन्तन किया यही पुरा इस समय देश में और हमारा राज में कोवीड-19 कोरोना बिमारी को लेके फूरो हमारा स्टर में पार पसा रहा है उसके लिए कि आज हमारे उसका गढ़न के हैं अपरूप जनेतालों के साथ जार्खन में वर्ष किये किसे हमारा लोगों को इसके जार्खन करी पुलिस के समी प्रायरंगपूर के दोवेपारी प्रताब बहराय और मुकतार से फायरिंग के कर बंदुग की नोग पर एक लाग सतर हजार की लूट सनिवार की सुबह आठ से नौ के बीच में की गई पुलिस वारत्तीन टीम का गठन कर विभिन जग़ा पर शापे मारी की गई शापे मारी के दौरान गठना में सामिल आठ अपरादियों में से दो अपरादियों को गरिफतार करने की सफलता हासिल की जिसमें खरसावा के रमेस महाली ओम सुन्दर नगर ठाना छेतर के विधाता तंतु बाइस सामिल है जमसित पुरुस्तिक परसूडी ठाना अंतरगत बंग बंदु द्वारा आज दिनान 12 अप्रेल को दुर्गा महल प्रणाग में वैक्सिनेशन कैम का आयोजन किया गया आपको बता दे कि बुजर्गों को जागरुपता करते हुए वैक्सिनेशन देने का प्रयास किया गया जिसमें अंचल के सभी बुजर्गा आखर वैक्सिनेशन का साइदा उठा रहे हैं अब जितने को आप दिये हैं उसमें से कोई तो बोला नहीं मेरे बुखार है एक साफ बुज है जिसमें से कोई शुझ करिया जाब के याौश कल बवजन दे माऩश से ख Are you correct? आपका पड़िशर प्रविताई है? मैं सुपरवाइजर हूँ और हम लोगो मॉबलाइशन देखनी है और सारी वबस कर दो मैं एक्चुली वैक्चिनेशन का साही प्रोसेस किया है? पहले कुरोना टेस्ट होगा या वैक्चिन होगे क्या है? मैं अगर कोई कोरोना टेस्ट हो उसके बाद वैक्चिन होगा अगर कोई कोरोना संक्रमीत निकले उससे क्या वैक्चिन दिया जाएगा? देखिए अगर संक्रमीत निकल गया है तो उसको तो पहले अलग से बवस्ता करके उसको बठाना है अलग से फिर उसका प्रोसेस ही पुरा अलग है तो कोरोना का ठीका तो उसको पहले नहीं दिया जाएगा तो आपको जो रैक्शनेशन होगा आपको कोरोना टेस्ट हुआ कोरोना टेस्ट हुआ है उसके बाद रैक्शन दिया जाएगा तो क्या नियम है इस प्रैक्शन दिया जाएगा कुवाली थाना अंतरग धल्दी पोखर में एक नबालिक लड़की को एक युवक के द्वारा भगा ले जाने के मामले में लड़की के पिता ने कुवाली थाना में अपहरन का मामला दर्ज कराया कर दूला के भोपी नामका लड़का है बिटी को लेकर भागा दिया अच्छा नाज़ की लड़का ही है बारा इसका अबात आज मिला आज मिला वाली थाना पर अब्लेके उसको लेकर थाना में किया थे क्या रहें थाया है हम चाह रहे हैं, उसका कानून करवाज साजास को होना चाहिए, रबेटी थे, उसका यो गोपी नम का लड़का है, उसको साजा मिलना चाहिए थाना में मामला दर्च करा हैं थे, आप क्या? हाँ, करा हैं थे